फिर आपके आपके जो क्लास फेलोज़ हैं वो आप पे जो मजाक उड़ा रहे हैं और वो कहते थे हाँ भाई कंप्यूटर से कहाँ से पैसे निकलेंगे, ये फ्लॉपी डिस्क वाली जगह से डॉलर्स आएंगे। तो जब आपके पास खोने को ज़्यादा नहीं होता तो फिर आप ब्रेव होकर लड़ते हो कि आप ओवर थिंकिंग ना करो, आप जस्ट do it.
तो यहाँ पर एक बहुत इम्पॉर्टेंट रोल आता है एआई का।
पहली बात, बुनियादी बात, तो इससे डरने की बजाय ना इसको एम्ब्रेस करो। एआई जॉब्स नहीं लेगी, जो एआई यूज़ करता है वो आपकी जॉब ले सकता है। लोग कहते हैं सर आप ना इस वजह से यहाँ तक पहुँच गए क्योंकि आपने अच्छे टाइम पे स्टार्ट किया था।
अच्छा टाइम पे स्टार्ट किया।
एआई का वही टाइम है ना जो हमारे लिए Blogging का 2007 था, 21 से जो 30 है ना, इसमें मैं आपको गारंटी से कहता हूँ बच्चा मिलियनर बनेगा।
हम्म। Virtual University को आप आज से पाँच साल बाद कहाँ देखते हैं कि उसका कम्युनिटी की ट्रांसफॉर्मेशन में क्या रोल?
Virtual University को मैं ना आज से 10 साल पहले 10 साल अहेड देखता था। तो VU तो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान का एक ब्राइट फेस है।
अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं डॉक्टर नाइमा हसन और मैं आज फिर आपके लिए एक बहुत इंटरेस्टिंग पॉडकास्ट लेकर आई हूं। आज का पॉडकास्ट बहुत ही दिलचस्प होने वाला है क्योंकि इसमें हम डिस्कस करेंगे ऐसे पॉइंट्स और ऐसा टॉपिक जो यूथ के लिए और ऐसे लोगों के लिए जो घर बैठे अर्निंग करना चाहते हैं, फ्रीलांसर बनना चाहते हैं, उनके लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग है ये। Let me introduce Mister Tanveer Nandla, who is a web entrepreneur and a founder of iSkills Pakistan and iSkills Africa. He has been into blogging, digital marketing and SEO over the last 15 years. He has given the title of Best Blogger of Pakistan in 2019 and received award Pride of Pakistan from Government of Pakistan. He served as a trainer for the program of e-Rozgar in PITB and he has been recognized as PSL Hamare Heroes. He has trained over 10,000 students and youngsters for entrepreneurship. Welcome, sir. Thank you so much for giving us time.
Thank you. Thank you doctor साहब।
Uh, sir, web entrepreneurship में आपका बहुत सारा काम है, Freelancing में, digital marketing में आपका बहुत सारा काम है। तो हमारे साथ कुछ इंसाइट शेयर कीजिए, how it all started.
मेरा ताल्लुक बेसिकली मुल्तान से है और मुल्तान का उस वक्त एक नवाही गांव था, आप कह सकते हैं कि जहाँ पे रोड नहीं था, बिजली नहीं थी और बेसिक जो ज़रूरियात होती हैं वो भी नहीं थी। तो मुझे कंप्यूटर का पता चला मैट्रिक के बाद, you know हमारे यहाँ कुछ सीखने का सिलसिला शुरू होता था, तो कंप्यूटर सीखा, एक टीचर थे, तो वहाँ से एक रोमांस आप कह सकती हैं कंप्यूटर की फ़ील्ड के साथ स्टार्ट हुआ। और 2006 में मैंने अप्लाई किया यूनिवर्सिटी में और मैं IT करना चाहता था और अल्हम्दुलिल्लाह उसमें भी एडमिशन हो गया। मेरे एफएससी में बहुत कम मार्क्स थे, वो भी 3 साल में बड़े मुश्किल से पास हुआ।
तो खैर जब यूनिवर्सिटी पहुंचा तो वहाँ पे इंटरनेट लैब होती थी, जहाँ पे मैं इंटरनेट मुयस्सर था, दो के बहुत स्लो चलता था। और वहाँ पे ऑर्कट, जैसे आजकल फेसबुक ये चीज़ें हैं, तो उस दौर में ऑर्कट होता था और उसमें कम्युनिटीज़ होती थी।
जी जी। हम्म।
तो उन कम्युनिटीज़ में जाके मैंने देखा कि लोग डिस्कशन कर रहे हैं कि कोई गूगल एडसेंस का कोई प्रोग्राम है जिससे आप ऑनलाइन कमाते हैं, वेबसाइट होती है, कोई ब्लॉग्स होते हैं।
हम्म।
तो मैंने भी एक्सप्लोर करना ना शुरू किया। शुरू शुरू में डेफिनेटली जिस तरह एक जर्नी स्टार्ट होता है, बहुत सारे स्कैम से भी वास्ता पड़ा और नियो बग्स इस तरह की कुछ पीटीसी साइट्स होती थी, कोई कैप्चा वर्क होते थे।
हम्म।
तो खैर विद इन टू ईयर्स अल्हम्दुलिल्लाह मैं ट्रैक पे आ गया था।
हम्म।
तो 2008 से मैंने बाकायदा तौर पे ब्लॉगिंग और SEO की फील्ड में एंटर हुआ और तब से समझ लें कि इस फील्ड में कमाना स्टार्ट कर दिया था अल्हम्दुलिल्लाह।
माशाअल्लाह। सर, जब आपने वेब एंटरप्रेन्योरशिप का काम शुरू किया तो बहुत कम इसके बारे में लोग जानते थे। तो वो जैसा आपने अभी कहा कि मेरा रोमांस शुरू हुआ आईटी और कंप्यूटर के साथ, तो ये इश्क जो है किस चीज़ ने, वो कौन से फैक्टर्स थे जिन्होंने मोटिवेट किया आपको?
फैक्टर्स तो आई थिंक बेहतर मुस्तकबिल था, क्योंकि मुझे लग रहा था कि एक बंदे का अपना मिजाज होता है, मुझे लग रहा था कि मेरा मिजाज है नहीं टिपिकल जॉब्स वाला।
हम्म।
मैं एक लैंडलॉर्ड फैमिली से बिलोंग करता हूँ और हमारे यहाँ यू नो खेतों में और सारा कुछ चलता है। तो मुझे लग रहा था कि ऐसा क्या हो जिसका मुस्तकबिल भी मुझे लगे कि हाँ इसी चीज़ का मुस्तकबिल है, और उसमें आपके पास जो अपॉर्चुनिटी है जो वो अनलिमिटेड हो कि आप उसके अंदर जितना भी प्ले करना चाहें प्ले कर सकें।
हम्म।
आप जॉब्स हैं या इवन पाकिस्तान में भी कोई स्पेसिफिक बिजनेस है तो उसमें आपके पास एक लिमिटेड एक ग्राउंड है जिसके अंदर आप खेल सकते हैं।
हम्म।
जबकि एंटरप्रेन्योरशिप या ऑनलाइन जो हम काम कहते हैं इसमें अनलिमिटेड है, जितनी आपकी कैपेसिटी है आप ये फील्ड आपको उतना मौका देती है कि आएँ खेलें और मुझसे आप पैसा निकालना चाहें, आप मुझसे अपना ज़िंदगी बेहतर बनाना चाहें बना सकते हैं। तो डेफिनेटली मुश्किल तो बहुत था। सबसे पहली मुश्किल चीज़ ये थी कि बिलीफ कि हाँ ये कोई काम है, हाँ ये फ्यूचर के अंदर कोई ऐसा करियर भी बन सकता है और हाँ ये ऐसी चीज़ है जो मुस्तकबिल में चलेगी।
हम्म।
ये जो बिलीफ था इसको कायम रखना अपने अंदर during those failing you know times कि जब आप कंटिन्यूसली फेल हो रहे हैं, डिफरेंट चीज़ें ट्राई कर रहे हैं, पैसे नहीं आ रहे, फिर आपके आपके जो क्लास फेलोज़ हैं वो आप पे जो मजाक उड़ा रहे हैं और वो कहते थे हाँ भाई कंप्यूटर से कहाँ से पैसे निकलेंगे, ये फ्लॉपी डिस्क वाली जगह से डॉलर्स आएंगे, कहाँ से आएंगे, ऑनलाइन कंप्यूटर से कैसे पैसे आ सकते हैं।
हम्म। हम्म।
इवन जो टीचर्स होते थे उनको भी नहीं आइडिया होता था। मैं पूछने जाता था तो वो कहते थे बेटा हमें खुद जो है ना इन चीज़ों का भी नहीं है एक्सपोजर। तो ये बेसिक मेरे ख्याल में चैलेंज था कि अपने यकीन को कायम रखना कि हाँ जो कर रहा हूँ ये ठीक कर रहा हूँ। और ये चीज़ सेल्फ़ कॉन्फिडेंस मैं समझता हूँ कहलाती है। और ये मेरा शुरू से अल्हम्दुलिल्लाह बहुत स्ट्रॉन्ग है। मैं कभी किसी की बातों से या कोई चीज़ें देख के मरूब नहीं होता।
हम्म।
मैं ये मुझे खुद भी इतना बिलीफ है, ये बच्चों की एक्चुअली अंडरस्टैंडिंग के लिए मैं बता रहा हूँ कि वो इस चीज़ को इससे इंस्पायरेशन लें कि आपका जो सेल्फ बिलीफ है वो इतना स्ट्रांग होना चाहिए कि आप कहेंगे हाँ मेरी मेहनत, मेरी रिसर्च, मेरा फील्ड के अंदर एक्सपोजर, मेरा you know vision वो इतना स्ट्रांग है कि मैं अपने सेट किए हुए गोल के मुताबिक चलूँगा। हाँ, उस दौरान आपको किसी की हेल्प की ज़रूरत पड़ सकती है। मेरे टीचर, अक्सर लोग पूछते हैं कि सर आपके टीचर कौन थे, तो मेरा टीचर गूगल था।
हम्म।
मैंने किसी से बाकायदा कोई तालीम या इस चीज़ की ट्रेनिंग हासिल नहीं की, गूगल, गूगल एंड गूगल बस। तो it was a good journey.
Sir अभी आपने बात की कि आपको बिलीव था कि आप सक्सेसफुल होंगे, फेलियर्स भी देखे, चैलेंजेस भी देखे। एक बात हम करते हैं कि एक बिलीव होना, आपको यकीन कामिल होना कि आप कामयाब होंगे और उसके लिए आप हर फेलियर को भी अच्छे से सामना करते हैं। लेकिन ये जो रिस्क असेसमेंट है और ये यकीन कि हाँ कामयाबी ही होगी एक दिन, क्योंकि हम उन टाइम्स की बात कर रहे हैं जैसा आपने बताया कि लोग कहते थे फ्लॉपी डिस्क से पैसे आएंगे, किसी को कंप्यूटर के बारे में बहुत ज़्यादा नॉलेज नहीं था, गूगल और ये ब्लॉगिंग और SEO तो बहुत दूर की बात थी।
जी।
तो ये जो रिस्क असेसमेंट थी या ये आपने कैलकुलेशन ये किस तरह से की थी?
आ, बड़ा ट्रिकी क्वेश्चन है आपका। इसमें देखें, जब आपके पास, अभी हम ऑफ ऑफ एयर भी बात कर रहे थे, जब आपके पास खोने को ज़्यादा नहीं होता तो फिर आप ब्रेव होकर लड़ते हो।
हम्म।
वो बंदा ज़्यादा ब्रेव होता है जिसके पास खोने को कुछ नहीं होता, कि आप उसका कुछ बिगाड़ नहीं सकते। तो मेरे साथ भी ये था। चलिए मैं आपको एक्चुअल स्टोरी बताता हूँ। स्टोरी ये थी कि I fell in love and I had to get married soon because she was eldest in her house और मैं सबसे छोटा था अपने घर में। अब मुझे ये था कि अब बच्चा क्या होता है, वो अपने हाथ पाँव मारता है, तो मुझे ये था कि चले मैं इसी फील्ड, यही फील्ड है जो इतने पैसे हैं इसके अंदर कि मैं अगर सेल्फ सस्टेनेबिलिटी की तरफ पहुंचना चाहूँ तो पहुंच सकता हूँ।
हम्म।
इसके अलावा क्या है, मैं जाके पाँच हज़ार रुपये की कहीं टीचर लग जाऊँगा, कहीं दस हज़ार पंद्रह हज़ार में क्लर्क लग जाऊँगा। मुल्तान शहर में कोई इतनी ज़्यादा जॉब्स नहीं, आज जॉब्स नहीं है तो आप इमेजिन करें कि दो हज़ार छः सात आठ में क्या सूरत हाल होगी। तो बेसिकली ड्राइविंग फोर्स वो थी।
हम्म।
और फिर जब पहला डॉलर आया, मुझे याद है वन फोर्टीन डॉलर्स की पेमेंट आई थी मेरी पहली, तो बस वो जो यकीन था वो कामिल हो गया और ख़ुद पे जो बिलीफ था वो मज़ीद बढ़ गया।
हम्म।
तो आप कह सकते हैं कि वो एक एक डेढ़ साल वाला अरसा थोड़ा था, लेकिन उसमें भी अगेन क्योंकि मेरे मेरे पास ऑप्शन कोई और नहीं था ना, तो रिस्क ये ज़्यादा था कि मैं इस फील्ड को छोड़ दूँ, ये रिस्क ज़्यादा था बजाय इसके कि यार पता नहीं इसके अंदर क्या होगा क्या नहीं।
हम्म। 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 सर, अम, बहुत सारे यंगस्टर्स हैं जो आना चाहते हैं Freelancing की मार्केट में, लेकिन they don't know how to place the first brick. What are your recommendations for them?
देखिए, मैं सिंपल सी बात करता हूँ कि पंगे लें, मैं ये वर्ड यूज़ कर लेता हूँ कि भाई आपको जो चीज़ ट्राई करनी है, कोड करना है, ब्लॉग लिखना है, ई कॉमर्स करना है, कोई कोई स्टार्टअप आपने कोई प्रोडक्ट बनानी है, तो बस डू इट। हमारे बच्चों के जित इतना मैं अब आपको एक्सपीरियंस बताऊं, बच्चों के साथ इतना टाइम मैंने गुजारा है, सबसे मेन चीज़ मैंने देखी ओवर थिंकिंग।
Hmm.
अच्छा ये फील्ड चलेगी नहीं चलेगी, पता नहीं इसका मुस्तकबिल क्या होगा। अब मैं एक एक अज़राए तफन्नुन उनसे एक बात करता हूँ कि भाई लेट्स सपोज एक इंडस्ट्री चले, SEO की इंडस्ट्री की बात करते हैं, उनके 80 बिलियन की इंडस्ट्री है, गूगल के कोई हज़ारों एम्प्लॉयज़ हैं, उनके अरबों रुपए के बजट है, बल्कि बिलियन डॉलर्स के बजट है। यार ये टेंशन हो गूगल को हो, ये टेंशन कौन ले रहा है?
Hmm.
एक ऐसा बच्चा जो पाँच सौ डॉलर कमाना चाहता है महीने के। तो ये आपको जेब देता है कि आप इन चीज़ों में पढ़ के एक्शन ना लें। ये मैं समझता हूँ कि बड़ी अनफॉर्चुनेट है। और इसमें बाकायदा मुझे समटाइम गुस्सा आता है <laughs> कि मैं जब देखता हूँ, अभी मैं दो दिन पहले ये सोच रहा था कि मेरी कंपनी मतलब आई स्किल से हमारे हमसाया मुल्क को तकरीबन कोई पाँच हज़ार डॉलर अगर मैं एस्टिमेट लगाऊँ पर मंथ रेवेन्यू जा रहा है, फाइव थाउजेंड डॉलर।
Hmm.
क्यों जा रहा है? We are using their products.
Hmm.
वो प्रोडक्ट्स हमारे पास क्यों नहीं है? क्योंकि हमारा बच्चा कहता है नहीं ये चीज़ तो है ही कुछ नहीं, ये तो बच्चों जैसी बात है, ये इसकी तो ज़रूरत ही नहीं है, इसके लिए तो यूट्यूब है, इसके लिए तो आपको कुछ करने की, ये तो ख़त्म हो गई है, ये तो डेड हो गई है।
Hmm.
उन्हीं चीज़ों के लिए देखिए, आप इमेजिन करें, मैं पाकिस्तान एक निस्बतन हम गरीब मुल्क है, गरीब मुल्क का एक बंदा, एक छोटी सी कंपनी है मेरी, इतनी बड़ी नहीं है, वो बंदा पाँच हज़ार डॉलर अगर हमसाया मुल्क को भेज रहा है, तो अब बड़ी कंपनी इसका इमेजिन करें कितना पैसा जा रहा होगा।
Hmm.
तो हमारे बच्चों को क्या मसला है कि हम ओवर थिंकिंग, हर चीज़ में ओवर थिंकिंग, सेल्फ बिलीफ नहीं है।
Jumping to the conclusions.
अच्छा फिर पूछिए पूछेंगे उनसे जो बेचारा खुद वेला फिर रहा है, या तो प्रैक्टिकल बंदे से पूछे ना। देखिए अब सलीम गौरी साहब के पास जाएं, आप अली चौधरी साहब के पास जाएं, आप ऐसे लोगों के पास जाएं ना जो उनके पास प्रैक्टिकल तजर्बा, वो आपको कहेंगे क्या करना है। हम पूछेंगे किन से जो खुद कुछ नहीं कर रहा, वो आपको कैसे एक अच्छी सलाह दे सकता है, अच्छा मशवरा दे सकता है जब उसने खुद एक्शन नहीं लिया, वो खुद ओवर थिंकिंग का मरीज़ है बेचारा।
Hmm.
तो ये बुनियादी बात मैं समझता हूँ कि ये ब्रिक है जिसको तोड़ने की ज़रूरत है और पहला स्टेप लेने की ज़रूरत है कि आप ओवर थिंकिंग ना करो, आप just do it, just do it. ठीक होता है, गलत होता है, पैसे नहीं आते, फेल होता है, इट्स फाइन, नो प्रॉब्लम। छः महीने नाकाम रहोगे, एक साल हो गए, दो साल रहोगे, लेकिन आप आउटपुट जो आपका मिलने की आपकी उम्मीद है उसको तो देखो ना कि क्या वो वर्थ ट्राइंग है कि नहीं है।
लेकिन ट्राई करते हम्म।
एक बच्चा पिछले दिनों हमारे इशफाक है, मेरी टीम का बच्चा बहुत प्यारा, उसने पोस्ट डाली कि एग्जैक्टली आठ साल पहले मैंने अपना करियर स्टार्ट किया था, and now he has his own house, his own luxury गाड़ी, his own office, everything anyone can imagine. तो देखिए ना, अब सिर्फ सात आठ साल के अंदर कि आपकी लाइफ बिल्कुल बदल गई।
हम्म।
तो जब आपको ये चीज़ नज़र आ रही है तो फिर आप सोच रहे हैं कि यार मुझे करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, पता नहीं ये फील्ड रहेगी कि नहीं रहेगी। देन व्हाट, एक्सपीरियंस तो रहेगा, कोई फील्ड ना रहे इससे क्या फ़र्क पड़ता है। मैं एक सेकंड के लिए मान लेता हूँ नहीं फील्ड रहेगी, एक्सपीरियंस तो कहीं नहीं जाता। आप जो चीज़ ट्राई करेंगे, मैं एग्जांपल देता हूँ, आज से दस साल पहले एक बच्चे ने पीएचपी सीखी, आज वो कहते हैं जी लैंग्वेज चेंज हो गई है, आज पाइथन की जो है ना डिमांड है, आज जी आ, किसी और चीज़ की डिमांड है। तो आपका पीएचपी का नॉलेज ऑब्सोलीट तो नहीं होगा।
हम्म।
आपकी जो लॉजिक्स बनी हुई हैं, आपने जो सिंटेक्स पढ़ा हुआ है, वो इसमें काम आएगा।
हम्म।
तो आप बजाय मुस्तकबिल का इंतज़ार करें या मुस्तकबिल से डरें, जस्ट डाइव इनटू इट।
हम्म। हम्म।
ये एक तरीका है कि आप बस कहीं ना कहीं इंशाल्लाह किनारे लग जाएं।
सर आपने बहुत अच्छी बात की। इसी से रिलेट करते हुए मैं आपसे कुछ पॉइंट्स पूछना चाहूँगी हमारे स्टूडेंट्स के लिए और ऑडियंस के लिए जो Freelancing इंडस्ट्री में आना चाहते हैं। तो क्या आप उनको बता सकते हैं कि अगर वो इस फील्ड में आते हैं तो क्या इस फील्ड में आने के प्री रिक्विजिट्स हैं और क्या-क्या चैलेंजेस उनको आ सकते हैं?
देखें, प्री रिक्विजिट तो ये है कि आपका दिमाग चलता हो, कम्युनिकेशन बेहतर हो, बेहतर है कि आप इंग्लिश थोड़ी बेहतर कर लें। आ, ये दो चीज़ें मैं समझता हूँ इम्पॉर्टेंट है कि आईक्यू आपका थोड़ा बेहतर हो और कम्युनिकेशन बेहतर हो, दैट्स इट. और कोई प्री रिक्विजिट नहीं है। और शायद इतनी आसान प्री रिक्विजिट के साथ कोई ऐसी फील्ड भी नहीं है जो आप जिसके अंदर ये सलाहियत हो कि आपको मल्टी मिलियनेयर बना सके। तो बेसिक बात तो आपकी ये प्री रिक्विजिट में हो गई। चैलेंजेस की जहाँ तक बात की ना, मेन चैलेंज होता है ख़ुद को इस बात पे आमादा रखना कि yes you will do it, keep doing, it's okay. आप फेल हो रहे हो, आपको चोट लग रही है, आप गिर रहे हो, इट्स फाइन. आपने चलना नहीं रोकना, आपने दौड़ने से नहीं रोकना। इन दी एंड आप फिनिश लाइन में पहुंचोगे, ठीक है, आप दसवें नंबर पे पहुंचोगे, आप नाइन्टी एट्थ नंबर पे पहुंचोगे, लेकिन आप वो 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 ट्रैवल जो एक पाथ है उसका एक्सपीरियंस, उसका एक्सपोजर आप ज़रूर ले लोगे।
नहीं फर्स्ट आओगे, मैं मान लेता हूँ। तो आपको अगेन कोई भी चैलेंज मेरे ख्याल में अब चैलेंज नहीं रहा। Global village, true global village जिसकी हम अपने बचपन में सुनते थे कि दुनिया ग्लोबल विलेज बन जाएगी, ये ये फ्यूचर में बैठे हैं ना, लोग कहते हैं कि फ्यूचर फ्यूचर अब है, we are the future, this is the future.
बन जाए। We are the future.
तो अब इस दौर में चैट जीपीटी के होते हुए, गूगल के होते हुए, यूट्यूब के होते हुए, आपके इर्द गिर्द डिजी स्किल्स के होते हुए, आपको ये सोचने की ज़रूरत है कि पता नहीं मेरे मैं मैं गांव में रहता हूँ तो मैं नहीं कर सकता, मैं शहर में रहता हूँ तो मेरे पास टाइम नहीं है। तो ये अब मेरे ख्याल में बहाने रह गए हैं। अब आपके पास कोई ऑथेंटिक बहाना नहीं रहा कि जो आप एज एन एक्सक्यूज़ पेश कर सकें मैं इस वजह से कामयाब नहीं हुआ था।
सर आपने बात की अभी कम्युनिकेशन स्किल्स की, तो कम्युनिकेशन स्किल्स हमारी स्ट्रांग होनी चाहिए इस फील्ड में आने के लिए। तो यहाँ पर एक बहुत इम्पॉर्टेंट रोल आता है एआई का। आपको क्या लगता है कि एआई का क्या ट्रांसफॉर्मिंग रोल है फ्रीलांस मार्केटिंग को चेंज करने में या इसको ट्रांसफॉर्म?
बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा। अच्छा, पहली बात ए आई पे बात करने में बड़ी आजकल इन टॉपिक है। पहली बात, बुनियादी बात, तो इससे डरने की बजाय ना इसको एम्ब्रेस करो। पहली बात, नहीं तुम्हारी जॉब लेता ये, मैं आपको पूरे पूरे यकीन से कह रहा हूँ, नहीं लेता जॉब आप। ये इतना बेहतरीन असिस्टेंट है आपका। जैसे आपने एक सर्टिफाइड, काबिल, ज़हीन तरीन, अपने माइंड के मुताबिक तैयार करदा आपने बच्चा आपने जॉब जॉब पे रख लिया तो वो आप आप उससे डरेंगे कि वो आपकी जॉब रिप्लेस कर लेगा, आपको असिस्ट करेगा ना। आपकी जो परफॉर्मेंस है, आपकी प्रोडक्टिविटी है, वो इंक्रीज़ हो जाएगी। तो ये वो आपका असिस्टेंट है जो वेल ट्रेंड है और जो आपके माइंड के मुताबिक चलता है। हम किसी को भी हायर करें, वो कम अज़ कम जितना मर्जी उसको सिखा ले, वो हमारे माइंड के मुताबिक नहीं चल सकता। ए आई हमारे माइंड के मुताबिक हम उसको सिखा सकते हैं कि यार ये ये मैं सोचता हूँ, ये ये चीज़ मुझे चाहिए, वो देगा। तो इसको एज एन असिस्टेंट यूज़ करें, आपका फ़ायदा होगा। उसके बाद अब ए आई जॉब्स लेगी कि नहीं? ए आई जॉब्स नहीं लेगी, जो ए आई यूज़ करता है वो आपकी जॉब ले सकता है। अगर आप ए आई से डरते रहे हो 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 ये आगे आप पता नहीं मेरा क्या बनेगा, तो आपकी जॉब रिप्लेस ज़रूर होगी, ए आई नहीं करेगा। जो ए आई यूज़ कर रहा है वो करेगा। क्यों? उसकी प्रोडक्टिविटी एनहेंस हो गई, वो आपसे चार कदम आगे निकल गया, आप पीछे रह गए, दैट्स इट। तो इसके अब अगेन मैं आ, पिछले दिनों ग्राफिक डिज़ाइनिंग मेरा शोबा नहीं है, मुझे एक स्टूडेंट मिला तो माशाल्लाह बड़े पैसे बना रहा था, तो मैंने उनसे पूछा ग्राफिक डिज़ाइनिंग, मैंने कहा आप ए आई के आने के बाद क्या ऑर्डर्स आपके कम हुए हैं? कहते कोई फ़र्क ही नहीं पड़ा, कोई फ़र्क ही नहीं पड़ा। अगेन ओवर थिंकिंग करते हैं कि नहीं पता नहीं अब तो लोगो जो है ना वो ए आई बना के देता है तो शायद लो, लोगो मेकिंग काम ख़त्म हो गया। नहीं है ऐसा, ऐसा नहीं है। लोग आपको अपनी आसानी के लिए हायर करते हैं, वरना वो लोगो खुद बनाना सीख के बना सकते थे, वो ए आई से बनवा सकते थे। वो आपको इस चीज़ के पैसे देते हैं कि हमारा टाइम बचे, हमारी एनर्जी बचे, और हम एक प्रोफेशनल बंदे से जिसको कलर स्कीमिंग का भी पता है, जिसको ब्रांडिंग का भी पता है, उससे काम करवा लें।
तो इसका इस हद तक तो रोल है, लेकिन मुझे नहीं लगता कि आप बिल्कुल डर के और सहम के बैठ जाएं कि एआई मुझे खा जाएगा।
तो सर हम कह सकते हैं कि डिजिटल मार्केटिंग और कंटेंट क्रिएशन के सेगमेंट में चैट जीपीटी या एआई की वजह से नई अपॉर्चुनिटीज़ आएंगी?
नई अपॉर्चुनिटीज़ आई हैं, आप देख लें, आप यूट्यूब पे देख लें, आप फेसबुक पे देख लें, आप इंस्टाग्राम पे देख लें। फेसबुक ने अब मेड विद एआई का एक टैग लगा दिया कि अगर आपका ये कंटेंट एआई जनरेटेड है तो आप आप हमारे एल्गोरिदम को सिखाने के लिए ये मार्क कर दो कि मेड विद एआई है। इसी तरह यूट्यूब, इसी तरह बाकी जो प्लेटफॉर्म्स हैं वो, इस तरह टिकटॉक, तो जिद्दत आएगी। अगेन देखो, अब चैट जीपीटी आपको स्क्रिप्ट तो लिख के दे सकता है, प्रॉम्प्ट तो आपने देना है ना, उसके अंदर क्रिएटिविटी, उसके अंदर स्टोरी टेलिंग वो तो आपने देनी है ना।
हम्म।
चैट जीपीटी इटसेल्फ तो आपके ट्विस्ट तो नहीं डालेगा।
हम्म।
अब यहाँ पे आपकी क्रिएटिविटी वैसी रहेगी, आपको असिस्टेंट मिल गया, जो काम आप असिस्टेंट को बता बता नहीं यार ये आप वो आता था लेके स्क्रिप्ट, आप उस पर लकीरें लगाते थे, ये ये नहीं ठीक यार और लेगा, वो फिर आता था आप कहते थे यार नहीं इस तो इस तरह लिखना था, वही काम आपका चैट जीपीटी कर रहा है, दैट्स इट.
तो सर चैट जीपीटी की वजह से कंटेंट क्रिएटर्स जो हैं, कंपटीशन बहुत ज़्यादा बढ़ेगा इसकी वजह से।
फ़ायदा देखिए, कंपटीशन से नहीं डरना चाहिए। जो भी चीज़ नई आती है ना वो नई अपॉर्चुनिटीज़ लेके आती है। मैं आपको एक और मज़े की बात बताऊँ, जिस इरा की मैं आपको बात बता रहा हूँ, दो हज़ार सात छः आठ, उस टाइम पे ब्लॉगिंग, लोग कहते हैं सर आप ना इस वजह से यहाँ तक पहुँच गए क्योंकि आपने अच्छे टाइम पे स्टार्ट किया था।
अच्छा टाइम पे स्टार्ट किया था।
एआई का वही टाइम है ना जो हमारे लिए ब्लॉगिंग का दो हज़ार सात था, राइट?
हम्म।
अभी अभी इन हो रही है ना।
एग्जैक्टली।
अच्छा, अब हर कंपनी को दुनिया में जितने बिजनेसेस, छोटे बड़े, एस्टैब्लिश्ड अनएस्टैब्लिश्ड, सबको इस वक्त ये दौड़ लगी हुई है कि मैंने एआई इंटीग्रेट करनी है अपने सिस्टम में।
हम्म।
सो अब बताएं, अगर एआई को हम एम्ब्रेस कर लें, एआई को हम हम अडॉप्ट कर लें, तो हमारे सामने तो पूरी दुनिया नई री रिकंस्ट्रक्ट हो रही है।
हम्म।
सैमसंग, अब जी सैमसंग ने एआई लाना है अपने मोबाइल में, एप्पल, ओ मैं पीछे रह गया, एप्पल ने एआई लाना है, गूगल ने देखा चैट जीपीटी, ओ मैंने जेमिनी लाना है। तो इतनी रेस लगी हुई है। इसी तरह अकाउंटिंग में, इसी तरह फाइनेंस में, इसी तरह कस्टमर सर्विसेज में, हर चीज़ में जितने सॉफ्टवेयर हैं हर में एआई इंटीग्रेट हो रही है। तो अब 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 स्टार्ट कर लेना, अब तो आपका ज़माना एक न्यू ईरा स्टार्ट हो रहा है।
सर आपको क्या लगता है कि कितनी एक्सेप्टेबिलिटी है अभी हमारे as a Pakistani population chat GPT की एक्सेप्टेबिलिटी हमारे एकेडमिक्स में, हमारी कंटेंट राइटिंग में, कंटेंट क्रिएशन में, डिफरेंट डिपार्टमेंट्स में?
पाकिस्तान में मैंने जैसे आपको पहले बताया कि हमारा मसला है कि हम चीज़ों से डरते ज़्यादा हैं, उनसे मतलब खौफ ज़्यादा खाते हैं, एम्ब्रेस कम करते हैं। चेंज को एम्ब्रेस करने के लिए रेजिस्टेंस होती है, कमज़ोर कौमों की निशानी होती है। तो जब तक आप इस चेंज को एम्ब्रेस नहीं करेंगे ना, आप आगे नहीं बढ़ सकते। सिंपल सी बात। अब इसमें अगेन मैं समझता हूँ कि आप जैसे माशाल्लाह जिस तरह इन्फ्लुएंसर्स हैं, अब इनकी ये ड्यूटी है, मैं इरफान मलिक का ज़िक्र करना चाहूँगा, मैं शाम सरवर भाई का ज़िक्र करना चाहूँगा, इन सब का कि they are doing their best कि बच्चों को एआई से डराने की बजाय उनको बताया अच्छा यार ये एआई है, बस ये एल्गोरिदम्स हैं, ये है, आप भी बना सकते हो, ये चैट बॉट है, ये सिखा दो, अपने डेटा के मुताबिक ट्रेन कर लो, आपका चैट बॉट तैयार है। ये छोटी छोटी सर्विसेज जाके आप पैसे बना सकते हो। तो हम we are trying we are trying लेकिन बच्चे को खुद भी एक्सेप्ट अब, अब मैं समझता हूँ कि बहुत सारा चेंज आई भी है। मैं ऑप्टिमिस्टिक इसलिए हुआ हूँ कि मैं एक लास्ट टाइम एक जगह स्पीच कर रहा था तो बच्चों को मैंने क्वेश्चन आंसर लेना लिए तो इतने माशाल्लाह ज़बरदस्त क्वेश्चन उस कॉलेज के बच्चे थे तो मेरा दिल खुश हो गया। मैंने कहा यार भाई हमारी मेहनत अल्हम्दुलिल्लाह जो है ना, मैं देख रहा हूँ कि फ्रूटफुल है, हमारा मुस्तकबिल इंशाअल्लाह ताला बड़ा रोशन है।
सर ये बताइए कि जो डिजिटल मार्केटर्स हैं और कंटेंट क्रिएटर्स हैं, ये एआई को अपने कंटेंट को इम्प्रूव करने के लिए किस तरह से यूज़ कर सकते हैं?
मैं आपको बताता हूँ मैं किस तरह यूज़ करता हूँ। मैंने कोई भी पोस्ट लिखनी है लेट्स सपोज मेरे सोशल मीडिया के लिए पोस्ट लिख लेता हूँ, मैं चैट जीपीटी कहता हूँ इसको रिफाइन कर दो, वो रिफाइन कर देता है। मेरा असिस्टेंट इस तरह काम कर रहा है। मुझे कोई आइडिया है, मैंने कोई इमेज इमेजिन किया कि यार आ, कोई पिक्चर बनवानी है, तो मैं चैट जीपीटी को प्रॉम्प्ट देता हूँ कि यार मुझे इस तरह के गाँव हो, बच्चे हो, ये वो। लेट्स सपोज मैं एक हम iskills के प्लेटफॉर्म से एक कोर्स लॉन्च करने जा रहे हैं बच्चों के लिए, जिसमें उनको विजुअल प्रोग्रामिंग, ऐप डेवलपमेंट, छोटे बच्चों के लिए, मतलब छः से बारह साल के बच्चों के लिए। तो अब उसके लिए मुझे you know creative नहीं मिल रहे थे, तो मैंने चैट जीपीटी को कहा कि भाई एक क्लासरूम मुझे बना के दो जिसमें बच्चे बैठे हों, पाकिस्तानी अटायर हो उनका, पीछे iskills लिखा हो, और it it did their job. तो मतलब इस तरीके से तो आपकी बहुत सारी हेल्प एआई कर रही है हर हर मोड़ पे, हर स्टेप पे। अब आप उसको डरते रहें, अगेन मैं उसी तरफ आता हूँ, डरते रहें तो फिर डरते रहेंगे, आप लेफ्ट ओवर हो जाएंगे।
अच्छा सर, आते हैं अब एक ऑनलाइन अर्निंग की तरफ। अगर एक स्टूडेंट जो ऑनलाइन पढ़ रहा है, अपनी पढ़ाई करना चाहता है, डिग्री भी कंप्लीट करना चाहता है, लेकिन उसके साथ साथ वो ऑनलाइन अर्निंग करना चाहता है कि जल्द वो अपने पैरों पर खड़ा हो सके, तो कुछ पॉइंट्स ऐसे स्टार्टिंग पॉइंट्स हमारे साथ शेयर कीजिए जो उनको मद्देनज़र रखना चाहिए और कहाँ से वो शुरू कर सकते हैं ये।
बड़ा ज़बरदस्त क्वेश्चन आपने पूछा। देखें इसमें ना आ, मैं एज ब्रैकेट्स को अलग अलग कर देता हूँ।
हम्म।
मैं समझता हूँ कि जो सात साल तक का बच्चा है उसको अब वो जो मदर है उनकी उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है।
आई बिलीव कि जितना मैंने पढ़ा है, जितना मैंने देखा है कि सात साल तक बच्चे की ग्रूमिंग हो जाती है। अब तो डॉक्टर्स भी यही कहते हैं। अब उस टाइम पे हम क्या करते हैं, हम बच्चे को अहमियत उस तरह की इम्पोर्टेंस नहीं देते। हम कहते बच्चा है, वो बच्चा नहीं है, वो आपके जैसा एक एक ह्यूमन है और आप उससे इस तरह इंटरेक्ट करो, इस तरीके से उसको प्रिपेयर करो कि वो वो एक पूरा सोचने समझने वाला आदमी है।
हम्म।
वहाँ से बच्चे की अब अगेन वो न्यूट्रिशन आ जाएगी उसके अंदर, उसके अंदर ब्रॉटअप आ जाएगा, उसके अंदर उसके क्रिएटिविटी, मतलब पेंटिंग बच्चे को करवाना, बच्चे को पेट्स हैं उनके साथ उनकी इंटरेक्शन करवाना, ठीक है, सात साल तक डिसीजन मेकिंग, एग्जैक्टली एग्जैक्टली सात साल तक अब वो बच्चे की लॉजिकल जो बिल्डिंग है वो बनना स्टार्ट हो जाएगी।
हम्म। छोटी छोटी डिसीजन मेकिंग उनसे करवाइए।
अब सात से आप फिफ्टीन ईयर्स तक तीन चीज़ें इंपॉर्टेंट है। नंबर वन मैथ्स, मैथ्स में बच्चा बहुत अच्छा होना चाहिए। नंबर टू कम्युनिकेशन, उसको आप कॉन्फिडेंस दें।
हम्म।
इंग्लिश, मैं इसका जिक्र करना चाहूँगा, लोग कहते हैं अपनी मादरी ज़बान जो है बहुत अच्छी बात है, मेरी खुद की इंग्लिश इतनी अच्छी नहीं है, लेकिन अब चूंकि हमने जिस मार्केट में काम करना है वो गोरे हैं, इट्स सिंपल, इसमें कोई हमें अना का मसला नहीं बनाना चाहिए। हम जिस मार्केट में जाते हैं, जिस मंडी में जाएंगे, वहाँ की लैंग्वेज हमें ना आती हो तो हम अपनी चीज़ बेचेंगे कैसे, ये ख़रीदेंगे कैसे, या हम वहाँ पे हम व्यापार कैसे करेंगे। तो ये सिंपल सी बात है कि हम एक मंडी में जा रहे हैं और वहाँ की लैंग्वेज अब ज़बान हमें आनी चाहिए। तीसरी चीज़ प्रोग्रामिंग, उस बच्चे को आप प्रोग्रामिंग का थोड़ा सा जिस तरह कहते हैं ना एक नशा सा लगा दें। So instead of playing games वो गेम्स बना रहा हो, वो गेम्स को तोड़ रहा हो।
हम्म।
अब वो गेम देख भी रहा होगा ना, वो देख रहा होगा अच्छा ये करेक्टर कैसे बना होगा, अच्छा इसकी जो मूवमेंट है ये मैंने फलां जो टूल था उसके अंदर बनाई थी, ये कैसे बनी होगी। तो अगर ये सात से पंद्रह साल का बच्चा आपको तीन चीज़ों में आप उसको स्ट्रॉन्ग कर दें, सात साल बहुत होते हैं, तो आप देखेंगे कि पंद्रह से इक्कीस साल का जो बच्चा होगा ना वो वंडर्स करेगा। आप हैरान, हम मैं ये जो आने वाली नस्ल है ना, मैं इसको देख के सम टाइम मैं सोचता हूँ कि पता नहीं ये लोग क्या करेंगे, क्योंकि आज के छः साल के बच्चे के पास हमसे ज़्यादा नॉलेज है ड्यू टू यूट्यूब।
हम्म। हम्म।
अब वो गैलेक्सीज भी पढ़ रहा है, वो हिस्ट्री भी पढ़ रहा है, वो फैक्ट्स भी पढ़ रहा है, इंटरेस्टिंग सब कुछ कर रहा है। तो अब पंद्रह से इक्कीस साल के बच्चे को अब आप वो जो यूनिवर्सिटीज़, कॉलेज, स्कूल गोइंग है, ठीक है, बहुत ज़्यादा पहले तो मैं कहता हूँ उस पर बहुत ज़्यादा प्रेशर नहीं डालना चाहिए। अब उस दौरान उसको फील्ड चूज़ करने की डिफरेंट आप डायरेक्शन सेट करने दें।
हम्म।
उसको देख के जी तूने कोई स्पेस शटल बनानी है, ये ले सामान तू कर ट्राई, तूने एरोप्लेन उड़ाना है, ये ले सर्किट मरकट बना, तूने कोई बाइक बनानी है, तूने कोई पानी से चलने वाला जहाज़ बनाना है तो ये ले चीज़ बना, तूने कोडिंग करनी है, तूने ऐप डेवलपमेंट करनी है, एआई के अंदर जाना है, रोबोटिक्स के अंदर जाना है, ये बना ले।
हम्म।
एक रोबो बना जो बच्चों को पढ़ाए, उनकी बातों का जवाब दे, एक रोबो बना जो घर की क्लीनिंग करे।
तो ये जो सामान ज़रूरत है ये ले। तो उसको बनाने दें, तोड़ने दें, जो वो करता है करने दें। अब 21 साल तक पहुंचते हुए बच्चा अपनी डायरेक्शन सेट कर लेगा कि मैंने जाना किस तरफ है।
हम्म।
क्यों? मैं मैं इस बात पर बिलीव रखता हूँ कि जो बच्चा होता है, हमारे यहाँ एक सराइकी में एक सवाल है कि बच्चा पंघोड़े में, मतलब झूले में नज़र आ जाता है कि इसने क्या बनना है।
हम्म।
तो मैं इस बात पर बिलीव रखता हूँ। तब 21 साल तक पहुँचते हुए आपको पता चल जाएगा कि बच्चा जाना किधर जाता है, उसके इंटरेस्ट क्या है।
हम्म।
अब वो मोस्टली आपके अपने फादर से इंस्पायर्ड होगा। अगर आप वो फादर को एक इंस्पायर इंस्पायरेशनल फिगर देखता है तो बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि वो इसी फील्ड में जाना है, जाए।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसके वालिद साहब एक जूती बनाने वाले हैं, ठीक है, मॉडर्नाइज करते जूती बनाने के सिस्टम को।
हम्म।
उसके वालिद,
सर ये तो बात हो गई कि वो बच्चे जो आपने बात की कि सात साल से लेके इक्कीस साल तक, अब वो लोग जो ऑलरेडी इक्कीस से ऊपर हो,
मैं उसी तरफ आ रहा हूँ, मैं उसी तरफ आ रहा हूँ, मैं उसी मैं सेगमेंट्स में डिवाइड कर रहा हूँ ना।
ठीक है।
अब 21 साल तक उसने फील्ड चूज़ कर ली, ठीक है।
हम्म।
अब 21 से जो 30 है ना, इसमें मैं आपको गारंटी से कहता हूँ बच्चा मिलियनर बनेगा। उसकी फाउंडेशन इतनी स्ट्रांग हो चुकी होगी कि वो वंडर्स करेगा, वो प्रोडक्ट्स बनाएगा, वो आप देखेंगे तो करेगा क्या।
हम्म।
30 के बाद अब मुझे शायद उसको प्रेडिक्ट करने की ज़रूरत ही नहीं है कि वो अब 30 के बाद अपने बिजनेस को वेल इस्टेब्लिश्ड, अपनी कंपनीज को खड़ा करने के काबिल हो चुका होगा। मुझे लगता है कि बच्चे की ये इस तरह अगर आप डिवाइड करेंगे इस चीज़ को तो आपका बच्चा देखिए इंशाअल्लाह ताला फ्यूचर का इंशाअल्लाह ताला बड़ा आदमी बनेगा। तो अगेन अब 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 स्टेप्स पूछ रही थी मैंने आपको step by step age wise मैंने आपको डिफ्रेंशिएट करके बताया। स्टूडेंट्स के लिए break it, make it, don't worry, उनके लिए ये है जो ही वो ग्रेजुएट हो तो अब आपकी डायरेक्शन सेट हो जानी चाहिए।
हम्म।
अब आप डायरेक्शन सेट कर लेंगे मैंने ये करना है, फिर आपने कंफ्यूज नहीं होना।
हम्म। हम्म।
जब आप यूनिवर्सिटी जाते हैं उस वक्त आपने चीज़ों को टेस्ट करना है, ई कॉमर्स को टेस्ट करें, ई बे को करें, अमेज़न को करें, SEO को करें, आप एआई करें, प्रोग्रामिंग करें, मोबाइल ऐप डेवलपमेंट करें, सब कुछ कर सकते हैं आप।
हम्म।
लेकिन जब आप ग्रेजुएट होने के करीब हैं, ये ग्रेजुएट हो गए, that's it, now you your mind should be clear कि मैंने क्या करना।
हम्म।
अब अगेन मैं अपनी एग्जांपल दूंगा कि मैंने जब यूनिवर्सिटी में एडमिशन लिया था मेरा माइंड क्लियर था।
हम्म।
मैं आपको इंटरेस्टिंग फैक्ट बताऊं, यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेते हुए दो फॉर्म्स देते थे, अब पता नहीं कितने देते हैं, कि आप दो डिफरेंट शोबे चुन सकते हैं।
हम्म।
मेरे नंबर बहुत कम थे, 52% थे एफएससी में। इसके बावजूद मैंने एक ही फॉर्म फिल किया और वो था आईटी का। मैं इतना क्लियर था माइंड में।
हम्म।
और आईटी में मेरी मेरिट सेवन्थ मेरिट लिस्ट में नाम आया, नंबर जो कम थे अल्लाह ताला की तरफ से था। तो I was clear कि मैंने करना क्या है। तो मैं ये कहता हूँ कि आप जब आपका विजन क्लियर होगा तो फिर आपको जो अच्छा इंपॉर्टेंट क्यों है, ये डिस्ट्रैक्शंस है ना, ये जो ओवर थिंकिंग है, ये जो आप उसको देखा उसके पीछे भाग पड़े, उसने कहा ये चीज़ वर्क करती है उसके पीछे, इन चीज़ों से आप आज़ाद हो जाएंगे।
हम्म।
आपके अंदर सेल्फ बिलीफ, सेल्फ कॉन्फिडेंस आ जाएगा।
हम्म।
तो आप यूनिवर्सिटी के दौरान जितने ट्राई करना है, पंगे करने हैं, करें। उसके बाद आप बिल्कुल आपका विजन क्लियर हो कि मैंने एक साल बाद यहाँ पहुँचना है, पाँच साल बाद यहाँ पहुँचना है, दस साल बाद यहाँ।
हमारी पॉपुलेशन का एक बहुत बड़ा सेगमेंट ऐसा है जो ग्रेजुएट हो चुका है लेकिन अभी तक अनक्लियर हैं कि वो अपना करियर शुरू किस में करना चाहते हैं। वो अगर ऑनलाइन अर्निंग करना चाहते हैं तो उनको कहाँ से स्टार्ट करना चाहिए?
देखें, आप पहली बात तो ये है कि उनको क्लियर हो, हो जाना चाहिए था। इट मीन्स कि उन्होंने यूनिवर्सिटी में थोड़े हाथ पाँव मारे, चलें इट्स ओके, हो गया, हो जाता है। अब उन्होंने ये करना है कि एक्सपोजर लें, चीज़ों चैट जीपीटी को कहें, बुनियादी बात, भाई ट्वेंटी टू ईयर्स का हूँ, इस शोबे की मेरी तालीम है, इस शहर से बिलोंग करता हूँ, देहात है, शहर है, टाउन है, जो भी उसको बता दें, ये मेरी मंथली इनकम है, ये मेरे बाकी करेक्टरिस्टिक्स हैं, उसको अपनी हेल्थ के बारे में बता दें, उसको अपने पूरी बीएमआई भी बता दें, अपने इंटरेस्ट भी बता दें कि मैं ये करता हूँ, मेरा टाइम टेबल ये है, पूरी प्रोफाइल चैट जीपीटी को बता के अब उसको कहेंगे मुझे सजेस्ट करो कि मुझे क्या करना चाहिए।
हम्म। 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 हम्म।
अब वो आपको पर्सनलाइज्ड जब चीज़ें आप इतनी डिटेल दोगे तो आपको पर्सनलाइज्ड एक नसीहत आप कह सकते हैं, एडवाइस आपको देगा, करियर काउंसलिंग करेगा।
हम्म। करियर काउंसलिंग कर
तो करियर काउंसलर आपके घर बैठा है, आप ऐसे लोगों से जो है ना पूछते फिर रहे हैं। अब उस करियर काउंसलिंग में आप मज़ीद शॉर्ट लिस्ट कर सकते हैं। उसने आप उसने आपको कहा कि यार तू अगर तेरा भट्टा है ना, ईंटों का भट्टा है, तो ईंटों के भट्टे को इस तरह ऑटोमेट कर सकता है, तो आप मज़ीद उससे एक्सप्लोर करें, इससे आपका इंटरेस्ट ऑटोमेटिकली इंक्रीज होता जाएगा इन फन स्टाइल। तो ये आप इस तरीके से आप ऑनलाइन अर्निंग की तरफ आ सकते हैं।
आपने सर अभी एआई का भी रोल डिस्कस किया। SEO में और ब्लॉगिंग में जब आपने काम शुरू किया तो उस बारे में बहुत ज़्यादा लोग इस फील्ड में नहीं थे, पर्टिकुलरली इन पाकिस्तान। उसके बाद एआई और चैट जीपीटी का टाइम आया और चैट जीपीटी से जहाँ कंटेंट राइटिंग आसान हो गई है, लेकिन उसने गूगल एल्गोरिथम को भी चेंज किया है, तो इस बारे में आप क्या कहेंगे?
देखें, गूगल के एल्गोरिदम्स जो है ना वो 2012 से चेंज होते आ रहे हैं, हर छः महीने, हर साल, हर तीन महीने बाद। वो आज तो नहीं हो रहे।
हम्म।
तो ये तो ऑब्वियस सी बात है, फेसबुक की अपडेट्स कितने दिनों बाद हमारे पास आती है, हर दूसरे दिन आई होती है।
हाँ जी।
तो वो कंपनीज जो बिल्कुल जमूद का शिकार हो जाती हैं वो तो रह जाती हैं। नोकिया की एग्जांपल हम बहुत बार लेते हैं इसमें। तो इससे अगेन कोई डरने की बात तो नहीं है। चैट जीपीटी के आने के बाद गूगल तो ये कहता है कि भाई मुझे कंटेंट के अंदर फ्रेशनेस दो।
हम्म।
फ्रेशनेस क्या है कि इस वक्त लेटेस्ट इंफॉर्मेशन इस चीज़ की क्या है।
हम्म।
अब चैट जीपीटी तो आप एक एग्जिस्टिंग उसके पास डेटा है, एआई क्या है, एग्जिस्टिंग डेटा उसके पास है, वो उसको प्रोसेस करके।
इससे ज़्यादा क्या करेगा, रियल टाइम क्या करेगा, सर्फ करेगा वेब को, उसमें से डेटा उठा के आपको सजेस्ट कर देगा ये वहाँ से मैंने लिया है।
हम्म।
तो अगेन जो ह्यूमन टच है, जो आपके सेंटीमेंट्स हैं, जो आपके इमोशंस हैं, वो एआई फ़िलहाल ऐड नहीं कर सकता। और गूगल को वही डेटा चाहिए जो लेटेस्ट हो और जो आ, समझ लें कि टेस्टेड हो, हैंडमेड टेस्टेड हो, कि आपने ट्राई किया।
हम्म।
लेट्स सपोज मैं किसी ऐप के बारे में अगर रिव्यू लिख रहा हूँ तो ठीक है, मुझे चैट जीपीटी उसके फीचर्स बता देगा, मुझे ये बता देगा इंस्टॉल कैसे करना है।
हम्म। हम्म।
अब मुझे वो वो जो एक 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 ह्यूमन को उसके अंदर इश्यूज आते हैं या वो जिस तरीके से चीज़ों को रिलेट करता है वो तो नहीं बताएगा, वो तो नहीं बता सकता।
हम्म।
वो बताएगा भी सही तो वो फिर एग्जिस्टिंग डेटा में से उठा के आएगा। तो ये जो आ, मुझे लगता है फ़िलहाल कोई इससे कोई मसला आने वाला नहीं। हाँ देखें, ये शुरू से हमारे साथ हो रहा है कि अब गूगल की अपडेट आई, अब हमने अपडेट को एनालाइज किया कि क्या कहता है गूगल, ये कहता है डायरेक्शन थोड़ी चेंज करके जा रहे हैं।
हम्म। हम्म।
अब चैट जीपीटी हमारी अब ये जो अप्रैल गुजरा है यही वाला ट्वेंटी ट्वेंटी फोर, इसके अंदर बड़ी मैसिव अपडेट्स आई हैं और बहुत ज़्यादा इवन तलपट कर दिया उसने पूरे सर्प को।
हम्म। हम्म।
तो अब उसमें क्या है, अब हम हमारा ब्रेड एंड बटर तो यही है, हम छोड़ तो नहीं सकते।
हम्म।
अब हमें पता है कि हमारे साथ दस साल से ये होता आ रहा है तो हमारे लिए नॉर्मल सी बात है। नया बच्चा जो अभी पहले दफ़ा कर रहा था वो घबरा गया, ओहो ये क्या हो गया। तो अब हमने क्या करना है, हमने कहा हाँ भाई गूगल चाहता है कि एआई कंटेंट ना दो, क्योंकि एआई कंटेंट को बम्बारमेंट करके अब्यूज़ करते हैं ना लोग।
हम्म। हम्म।
कि आपने एल्गोरिदम बता दिया, एपीआई लगा दी, कंटेंट जनरेट हो रहा है, जा रहा है, वो बल्क में जो इन्फॉर्मेशन पोस्ट हो रही है, तो गूगल तो ये नहीं चाहेगा कि इतनी ऑलरेडी अवेलेबल जो कंटेंट है वो हर जगह पे रहे। तो वो आपकी कंटेंट की फ्रेशनेस को, आपकी अथॉरिटी को, आपकी एक्सपीरियंस को, आपकी एक्सपर्टीज़ को स्टील वैल्यू देता है, जिसको ई ईट का नाम गूगल देता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो आई थिंक ये रेलेवेंट रहेगा।
ऐसे लोग जिनके पास लिमिटेड इन्वेस्टमेंट है but they want to earn through SEO, तो क्या वो लिमिटेड इन्वेस्टमेंट के थ्रू अर्न कर सकते हैं?
SEO में
अगर कर सकते हैं तो कितनी मिनिमम इन्वेस्टमेंट रिक्वायर्ड है?
SEO में तो कोई इन्वेस्टमेंट नहीं चाहिए आपको, कोई इन्वेस्टमेंट नहीं चाहिए।
ऑलराइट।
आप सीखें, आपको दो हज़ार रुपये की एक डोमेन है, अगर आपने खुद टेस्टिंग करनी है, दो हज़ार रुपये की डोमेन है और आठ दस हज़ार रुपये की आपको होस्टिंग मिल जाएगी।
हम्म।
दैट्स इट. बीस हज़ार रुपये से आप अपना काम स्टार्ट कर सकते हैं। काम स्टार्ट करें, उसी की सर्विसेज दें, जो चीज़ आपने सीखी है वहाँ पे ट्राई की है उसी की सर्विसेज दें। इवन पाकिस्तान में आप सर्विसेज दें, आप लाहौर में बैठे हैं, आप कंपनीज़ के पास जाएं, आप प्लम्बर्स के पास जाएं, आप आप डेंटिस्ट के पास जाएं, आप टेक्नीशियंस के पास जाएं, आप ये, ये स्विमिंग पूल्स वाले हैं गर्मियों के अंदर, आप इनके पास जाएं कि भाई मैं तुम्हारी प्रमोशन कर देता हूँ, मैं तुम्हारी जो रिजल्ट्स हैं उनको टॉप पे ला देता हूँ, मैं तुम्हें लीड जनरेट कर देता हूँ। दैट्स फ्री.
You don't need to spend a single penny. तो यहाँ से आप इन्वेस्टमेंट जनरेट करेंगे, देन आप बड़ा खेलने जाएंगे। ऑब्वियसली देखिए, जब आप अब आप कहते हैं कि नहीं जी मैं SEO में डायरेक्ट कम्पीट करना चाहता हूँ यूएसए में बैठे हुए माइकल को और मेरे पास टका नहीं है, तो ये तो अनरियलिस्टिक बात है ना।
हम्म। हम्म।
ये तो फिर आप अपने साथ ही एक तरह की ज़्यादती करें। तो अगर आपने माइकल के साथ कम्पीट करना है तो उसके पास एक दो लाख डॉलर का बजट है और आपके पास एक दो लाख रुपए का नहीं है, थोड़ी सी अनरियलिस्टिक बात है।
हम्म।
तो आप स्टार्ट करें छोटे से, लोकल से इन्वेस्टमेंट जनरेट करें, देन ग्रेजुअली एक्सपैंड करते जाएं।
सर माशाल्लाह you have been training several students of yours और uh, आपको माशाल्लाह प्राइड ऑफ पाकिस्तान अवार्ड से भी नवाजा गया। तो could you share some success stories और ऐसे स्टूडेंट्स जो माशाल्लाह एक सक्सेसफुल पोजीशन में हैं?
<laughs> माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हज़ारों हैं, मैं पोस्ट भी करता रहता हूँ अपने फेसबुक वॉल पे। तो दो स्टोरीज आपके साथ शेयर करता हूँ जो बड़ी टची हैं, बल्कि बहुत सारी हैं लेकिन ये बहुत ज़्यादा टची है। अभी ये कल की बात है, लेटेस्ट स्टोरी है। कल मैं बैंक में बैठा था, ये मेरे कज़न बैठे हैं सामने, ये भी साथ थे। तो एक बच्चा साथ बैठा था तो मेरी फ़ोटो बना रहा था। तो इन्होंने मुझे अलर्ट किया कि आपकी ना फ़ोटो बना रहा है छुप के ना, उसको मुखातिब किया कि यार तुम सामने बना लो। तो फिर वो ये कहने लगा जी मैं आपको जानता हूँ ना, नहीं मैं आपको जानता हूँ, आप भी मुझे जानते हैं। अब ये जो उसने वर्ड बोला मैं थोड़ा सरप्राइज हुआ, कैसे? कहते हैं आपकी व्हाट्सएप पे ये डीपी है ना, मैंने कहा ये तो आपके पास मेरा नंबर सेव है तो मेरे पास आपकी डीपी आ रही है। मैंने कहा ठीक है बच्चा। तो तो फिर उसने बताया कि आज से अच्छा, फिर उसने मुझे याद दिलाया कि आप नंबर देखें मेरा। तो उसने नंबर दिया तो मैंने मोबाइल में देखा, वो लिखा हुआ था तला फ्रिज वाला। अब हुआ ये कि तीन साल पहले मुझे रोड चलते हुए पीछे से आवाज़ें दे रहा हूँ और इशारे कर रहा हूँ, एक लड़का बाइक पे आता हुआ, तो मेरे साथ मेरा दोस्त भी था, तो हम रिलक्टेंट थे कि यार यू नो <laughs> स्नैचर ना हो कोई इस तरह का, फिर भी हम रुक गए। तो उसने मज़दूरों वाला पूरा लिबास पहना हुआ और टैंकी पे कुछ सामान रखा हुआ फ्रिजों का, तो कहना तनवीर भाई मैं आपका बहुत बड़ा फ़ैन हूँ and I can't afford any fee but मैं पढ़ा लिखा भी हूँ और मैं करना भी चाहता हूँ, तो आप मुझे एडमिशन दे। तो मैंने उसको उस वक्त एडमिशन दे दिया और मुझे वो भूल गया बंदा वो कौन था। अब वो कहता था, अभी वो जो कल मिला, कहता है आप मेरा अपना फ्रिजों का बिजनेस है मुल्तान में, छः लोग मेरे अंडर काम करते हैं, आप गूगल पे सर्च करें फ्रिज के बारे में जो भी रिपेयरिंग है या कुछ भी है तो आपको मेरा फेसबुक पेज या मेरे जो गूगल की लिस्टिंग है टॉप पे नज़र आएगी। तो he was very confident and माशाल्लाह बड़ा मज़े से बैठा था। आ, दूसरी स्टोरी मुझे डेरा इस्माइल ख़ान से एक बच्चे ने मैसेज किया कि वो बड़ी टची थी। उसने कहा कि मैं हम आ, मेरे वालिद साहब नहीं हैं तो मेरी वालदा हैं तो हम लोगों से ज़कात लेके जो है ना वो गुजारा करते थे ज़कात सदक़ात। तो अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त मैं बारह हज़ार रुपये मेरी कोई शायद इतनी अमाउंट थी अगर मैं बोल नहीं रहा तो बारह हज़ार रुपये मेरी ज़कात बनती थी वो मैं अभी दे के अभी आ रहा हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह ड्यू टू यू या ड्यू टू दिस फ़ील्ड कि मैं अल्हम्दुलिल्लाह इस स्टेज पे पहुँचा। तो ऐसी दर्जनों सैकड़ों अल्हम्दुलिल्लाह स्टोरीज
सर आपने एक कोर्स भी डिजी स्किल्स के लिए Virtual University of Pakistan में रिकॉर्ड करवाया affiliate marketing का। कैसा एक्सपीरियंस रहा आपका?
बहुत अच्छा एक्सपीरियंस था और उसका जो फीडबैक मिला वो बहुत मज़े का था। मतलब बहुत सारे बच्चे मैसेज करते हैं कि हम कि हम वो देख के आज हम अपनी वेबसाइट रन कर रहे हैं आज हम अपना SEO कर रहे हैं आज हम गूगल एड्स की कैंपेन चला रहे हैं आज हम ये सर्विस दे के पैसे आ, कमा रहे हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं मतलब एक मेमोरेबल एक्सपीरियंस में क्या इट वाज टफ दो रिकॉर्डिंग करना यहाँ पे आसान नहीं होता आप बेहतर समझती हैं लेकिन बहुत मज़ा आया और अल्हम्दुलिल्लाह फ्रूटफुल था।
वर्चुअल यूनिवर्सिटी को आप आज से पाँच साल बाद कहाँ देखते हैं कि उसका कम्युनिटी की ट्रांसफॉर्मेशन में क्या रोल है?
वर्चुअल यूनिवर्सिटी को मैं ना आज से दस साल पहले दस साल अहेड देखता था। उस वक्त हालांकि कहा जाता था कि यार क्या है ऑनलाइन पढ़ना टीवी पे भी आते थे मुझे याद है पीटीवी पे इनके लेक्चर्स वगैरह। तो मुझे तो पता था कि भाई फ्यूचर तो इस तरीके से आना है कि लोग बिल्डिंग के अंदर बैठ के पढ़ने की बजाय ऑनलाइन पढ़ना पसंद करेंगे। तो VU तो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान का एक ब्राइट फेस है कि जिसको हम इंटरनेशनली हम इसको दुनिया को दिखा सकते हैं कि देखें हम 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 जदीदियत में मॉडर्नाइजेशन में ऐसे भी हैं कि हमारे इस क्वालिटी लेवल की एजुकेशन जो है ना हमारे तरफ से प्रोवाइड की जा रही है।
जैसा कि आपको पता है वर्चुअल यूनिवर्सिटी में स्टूडेंट पॉपुलेशन है वो काफ़ी डाइवर्स है। हमारे पास फिफ्टी फाइव ईयर्स के भी स्टूडेंट्स हैं और as young as nineteen twenty eighteen years के भी हैं रूरल एरिया से भी हैं अर्बन एरिया से भी हैं। तो मैं उनके लिए एक आपसे छोटा सा मैसेज चाहूँगी कि अगर कोई डिग्री कर लेता है और वो फिफ्टी ईयर्स का है थर्टी फाइव ईयर्स का है ट्वेंटी फाइव ईयर्स का है और वो इस फील्ड में आना चाहता है और सक्सेसफुल होना चाहता है आपके क्या ख्याल में वो कर सकता है?
मेरे इससे पहले मैं एक छोटा सा आपको एक, एक मेरे टीचर थे जिन्होंने मैट्रिक में पढ़ाया था ना। आ, अभी वो माशाल्लाह इंस्पेक्टर हैं काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट में। उन्होंने VU से मास्टर्स किया है अभी रिसेंटली मतलब he might be forty forty five above होंगे शायद वो। इस इतने ही होंगे। तो अभी उन्होंने मास्टर्स किया और माशाल्लाह वो प्रोग्रामर हैं बहुत ज़बरदस्त और ऐप्स और उन्होंने अपने डिपार्टमेंट में जो यूज़ होने वाली ऐप्स हैं वो उन्होंने खुद बना ली हैं। मतलब उनको आउटसोर्स करना नहीं पड़ा उनको स्पेंडिंग नहीं करनी पड़ी तो सारे कंप्यूटर का सिस्टम और ये ऐप्स वगैरह खुद मैनेज कर रहे हैं। तो एक ही वो चीज़ मेरे सामने है जिसको मैं कहना चाहूँगा कि एक बंदा नाइन टू फाइव जॉब पुलिस की जॉब आपको पता है कितनी टफ होती है। उसके बावजूद भी उसे पढ़ना फिर वो गोल्ड मेडलिस्ट है माशाल्लाह। फिर प्रैक्टिकल फील्ड में आना और प्रैक्टिकल एप्लीकेशंस डिप्लॉय करना, तो ये तो चीज़ मेरे सामने है। तो उन्हीं चीज़ को मद्देनज़र रख के मैं सबको ये सजेशन दूंगा कि आप VU में अगर पढ़ रहे हैं तो आपको एडवांटेज ये है कि आप ऑलरेडी फेमिलियर हैं ऑनलाइन एजुकेशन से। बाकी लोग जो हमारे पास आते हैं वो उस क्लासरूम के एनवायरनमेंट के आदी हुए होते हैं, तो आपको तो एडवांटेज है, आपको तो कोई ज़्यादा हर्डल भी पेश नहीं आएगी कि अगर आप ऑनलाइन फील्ड को चूज़ करें। तो बस जस्ट जंप इन, मैं ज़्यादा आपको क्या एडवाइसेस दूँ कि बस जस्ट जस्ट डू इट। कुछ भी करना है ऑनलाइन फील्ड में जिसमें ट्राई करेंगे, गोते आएंगे, हाथ पाँव मारेंगे, इन दी एंड इंशाअल्लाह ताला पार लग जाएंगे इंशाअल्लाह।
Thank you so much sir for your time और sharing insights with us. Thank you so much.
Thank you, thank you so much for inviting.
जी नाजरीन, होपफुली आज का पॉडकास्ट आपके लिए बहुत इन्फॉर्मेटिव भी रहा होगा और इंटरेस्टिंग भी रहा होगा। इसी के साथ इजाज़त दीजिए, फ़ी अमान अल्लाह।